अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं doctor Sadia Alvi and welcome to my channel. आज हम बात करेंगे प्रेगनेंसी में likoria के हवाले से, जिसे हम vaginal discharge भी कहते हैं। तो इसकी आज मैं आपको कुछ डिफरेंट टाइप्स बताऊंगी <clears throat> कि किन टाइप्स का आपको वाइट डिस्चार्ज हो तो उस सूरत में आपको डॉक्टर के पास जाना है, या किस सूरत में आपको डॉक्टर के पास नहीं जाना, या किस तरह का आपको डिस्चार्ज हो तो उस सूरत में आपको अपना इलाज करवाने की ज़रूरत है। कुदरत का एक निज़ाम होता है कि जो फ़ीमेल होती हैं उनके वजाना के अंदर कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो कि उसमें हार्मोन्स भी होते हैं जो कि आपके जो वजाना का जो एरिया है उसे ड्राई नहीं होने देते, और कुछ ऐसे बैक्टीरिया भी होते हैं जो कि उस उसका जो वजाना का जो एनवायरनमेंट है उसे ऐसा रखते हैं ताकि बैरून बाहर से आने वाले जो जरासीम है वो मर जाएं और वो ज़्यादा जो है वो आ, हमला ना कर पाएँ। तो आम तौर पे अगर आपको प्रेगनेंसी में ऐसा वाइट डिस्चार्ज है जो हल्का सा है, जिसकी कोई स्मेल नहीं है, या वाइट कलर का है <clears throat> और हल्का फुल्का है और आपकी जिस्म पे जहाँ पे लगे वो ख़ारिश नहीं कर रहा, या अगर आपको पेशाब में जलन नहीं है और बिल्कुल हल्का फुल्का है, वाइट कलर का है, तो उस सूरत में आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि हल्का फुल्का जो vaginal discharge है वो चलता रहता है। अब हम बात करते हैं कि अगर आपका vaginal discharge येलो कलर का है, उसमें स्मेल है, और तो ये निशानी होती है कि आपकी इन्फेक्शन है विजाइना में या यूट्रस में, जिसकी वजह से आपको इस तरह का डिस्चार्ज आ रहा है। या अगर आपका जो डिस्चार्ज है वो ऐसा है कि आपके विजाइना में भी जलन हो रही है, जब वो जिस्म से बाहर खारिज है फिर भी जलन हो रही है, या आपको विजाइना के जो पार्ट है उसमें बहुत ज़्यादा ख़ारिश है, जलन है, और या आपको साथ ब्लड आ रहा है और इसके साथ ही आपको साथ साथ यूट्रस में भी दर्द या तकलीफ़ है, या यूट्रस में अगर दर्द तकलीफ़ नहीं है फिर भी आ, स्मेल उसमें आ रही है, जैसे कि कच्ची स्मेल होती है, फ़िश जैसी जो स्मेल है वो अगर आ रही है, तो इस सूरत में आपने अपनी डॉक्टर से मशवरा करना है और वो फिर आपको कुछ एंटीबायोटिक मेडिसिन देंगी ताकि आपका जो ब्लीडिंग है वो ना हो। अगर आपका डिलीवरी का जो टाइम बिल्कुल करीब है और आपको एक म्यूकस प्लग जो है वो शो हो रहा है, तो इसका मतलब ये होता है कि आपकी अब लेबर का टाइम करीब है। या अगर आपका डिलीवरी का टाइम करीब है और आपको vaginal discharge के साथ ब्लड आ रहा है, तो ये भी इस बात की निशानी होती है कि आपकी डिलीवरी होने वाली है। तो उसके बाद क्या होता है कि कुछ ख़वातीन का जो वाटर बैग है वो लीक होता है, जिसकी वजह से उन्हें समझ नहीं आ रही होती कि ये अब जो है वो likoria है या क्या है। तो अगर आपका डिलीवरी का टाइम करीब है और अगर आपका वाटर बैग लीक हुआ है तो आपका जो लेबर का जो टाइम है वो करीब है। अब वाटर बैग जब लीक होगा तो उसकी क्या निशानी होगी? उसका ये होगा कि गश ऑफ ब्लड इकट्ठा सा आपको सॉरी जो गश ऑफ वाटर आपको आएगा, आपको यूँ लगेगा जैसे आपका यूरिन निकल गया है और आपकी सारी जो कपड़े हैं वो ख़राब हो गए हैं। तो इकट्ठा सा जो गश है वाटर का, जो जैसे कि वो थैली लीक होती है तो वो आता है, तो वो आपका जो है वो होगा, यानी कि वाटर की जो थैली है वो फटेगी तो वो आपका जो है वो, वो वाला वाटर होगा जो डिलीवरी का टाइम करीब होगा। तो ये कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं। आपको जब आपका vaginal discharge हो, likoria हो, तो उसको आपने ध्यान से देखना भी होगा, स्मेल भी आप फील कर सकती हैं उसकी, ताकि अगर कोई इन्फेक्शन हो या ब्लड हो तो उस सूरत में आप अपना जो है वो मुनासिब इलाज कर पाएँ। एक और चीज़ कि अगर आप चाहती हैं कि आपको जो है वो likoria या white discharge pregnancy में ज़्यादा ना हो तो अपनी खुराक में ज़्यादा जो मिर्च मसाले वाली चीज़ें उनसे परहेज़ करें, पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें, बहुत ज़्यादा जो तंग कपड़े हैं वो ना पहनें, अपनी जिस्मानी सफाई सुथराई का ख्याल रखें और आप ऐसे टॉयलेट यूज़ ना करें जो कि पब्लिक प्लेस पे हों या जिनमें बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो, और पानी का आप इस्तेमाल ज़्यादा करें और खुला और ढीला ढीला जो है वो आपने अपना ड्रेस पहनना है, कब्ज़ ना होने दें। तो ये सारी चीज़ें हैं, इनको आप ध्यान में रखेंगे तो आपको इन्फेक्शन भी नहीं होगी और जो vaginal discharge है वो भी बहुत कम होगा। तो I hope कि आज का जो वीडियो है ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगी। वीडियो को आपने लाइक कर देना है और चैनल को भी आपने सब्सक्राइब कर लेना है ताकि मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुँचती रहें।